यूपी की राजधानी लखनऊ से एक बैंक धोखाधड़ी का हैरान करने वाला मामला सामने आया है। बैंकिंग धोखाधड़ी करने वाले बदमाशों ने लखनऊ में एक राष्ट्रीयकृत बैंक मैनेजर के रुपयों पर ही हाथ साफ कर दिया। चलिए बताते हैं आपको पूरा मामला क्या है। लखनऊ में साइबर ठगों ने एक राष्ट्रीयकृत बैंक के मैनेजर स्नेहलता सिंह के खाते से पचास हजार रुपए की ठगी को अंजाम दिया है। महिला बैंक प्रबंधक स्नेहलता सिंह ने हजरतगंज पुलिस थाने को जानकारी दी है कि एक से छह जून के बीच कुछ अज्ञात बदमाशों ने उनके खाते से पचास हजार रुपए निकाल लिए। उन्होंने बताया कि लेन देन के लिए कोई ओटीपी नहीं मिला और ना ही कोई ईमेल मिला। इस घटना से यह समझा जा सकता है कि आज के वक्त में बैंकिंग संबंधी अपराध किस तरह से बढ़े हैं और साइबर ठग कितने शातिर हो गए हैं कि बैंक मैनेजर तक उनसे नहीं बच पा रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं जी हिंदुस्तान। देश में यूपीआई आने के बाद से ही डिजिटल और ऑनलाइन बैंकिंग और ट्रांजैक्शन जैसे कि पैसा प्राप्त करना, भेजना और लेन देन काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है। बैंकिंग संबंधित कई सारे काम आज हमारे मोबाइल से ही किए जा रहे हैं। हालांकि यूपीआई आने के पहले से भी ऑनलाइन या डिजिटल बैंकिंग की सुविधा मौजूद थी, लेकिन यूपीआई आने के बाद से इसके इस्तेमाल में काफ़ी तेज़ी से इजाफा देखने को मिला है। हालांकि एक तरफ जहां ऑनलाइन या डिजिटल बैंकिंग से हमारी सुविधाओं में इजाफा हुआ है, तो वहीं दूसरी तरफ इससे जुड़े अपराधों और ठगी की वारदातों में भी इजाफा हुआ है। आप अक्सर ही अपने आसपास साइबर ठगी की घटनाओं के बारे में सुनते होंगे। ऐसे में आपके लिए यह समझना जरूरी है कि आप इस तरह की घटनाओं से कैसे बच सकते हैं और अपने मेहनत की कमाई को साइबर ठगों से कैसे सलामत रख सकते हैं। ऑनलाइन या डिजिटल फ्रॉड से बचने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने एटीएम, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड के बारे में किसी को भी ना पता चलने दें। इस तरह की घटनाओं को अंजाम देने वाले अपराधी ज़्यादातर आपके एटीएम, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड की गोपनीय जानकारियों जैसे कि पिन, सीवीवी, कार्ड नंबर की जानकारियों को हासिल करके पैसों के फ्रॉड की घटनाओं को अंजाम देते हैं। ऐसे में बेहद ज़रूरी है कि आप अपने कार्ड की जानकारी को बेहद गोपनीय रखें और इसे किसी भी कॉल या मैसेज या व्हाट्सएप के जरिए किसी को भी साझा ना करें। हमें यूपीआई और अपने मोबाइल में पैसों के ट्रांसफ़र या ट्रांजैक्शन संबंधित ऐप को सिक्योर रखने के लिए भी एक मजबूत पासवर्ड का उपयोग करना चाहिए। कई बार लोग अपना डेट ऑफ बर्थ या अपने नाम को ही पासवर्ड के तौर पर प्रयोग करते हैं, लेकिन आपको बताते चले कि इस तरह के पासवर्ड सुरक्षित नहीं माने जाते हैं। इसलिए आपको ऐसा पासवर्ड रखना चाहिए जिसका अंदाज़ा आसानी से न लगाया जा सके। हमें किसी अनजान लिंक पर क्लिक करने से बचना चाहिए। अक्सर हमें मेल, इनबॉक्स या मैसेज में इस तरह के लिंक प्राप्त होते हैं जिसमें हमें कोई बहुत लुभावना ऑफर नज़र आता है, लेकिन इस तरह का कोई भी मैसेज या लिंक एक तरह का फ्रॉड हो सकता है और अगर आपने इस तरह के किसी भी लिंक पर क्लिक किया तो आपको पैसा को नुकसान भी झेलना पड़ेगा। इसके अलावा हमारे पास कई बार ऐसे भी कॉल आते हैं जब हमसे बिजली के बिल या किसी अन्य तरह की सरकारी सुविधा के लिए और एटीएम कार्ड बंद होने या क्रेडिट कार्ड का बिल पेंडिंग होने के लिए जानकारी और पैसा मांगा जाता है। ध्यान रहे कि आप कभी भी इस तरह की कॉल पर अपनी किसी भी तरह की बैंकिंग जानकारी, यूपीआई या कार्ड से संबंधित जानकारी किसी को भी ना दें। इस तरह की कॉल अक्सर ही फ्रॉड होती है।
साथ ही कई बार साइबर ठगों द्वारा हमारी समस्या को सुलझाने के मद्देनजर कॉल की जाती है और वे हमसे एनी डेस्क या टीम व्यूअर या इस तरह के मोबाइल रिमोट एप्लीकेशन को डाउनलोड करने और उसका कोड बताने को कहते हैं। आपको कभी भी किसी कॉल पर इस तरह के किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं करना चाहिए। ये ऐप रिमोट ऐप होते हैं और इनको डाउनलोड करके उसका कोड बताने पर आपके मोबाइल की स्क्रीन या कंप्यूटर स्क्रीन पर हो रही गतिविधियों को किसी दूसरे के द्वारा देखा जा सकता है। यही नहीं, आपके सिस्टम या मोबाइल को दूसरों के द्वारा कंट्रोल भी किया जा सकता है। तो दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस तरह की अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहें जी हिंदुस्तान डिजिटल के साथ।